अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वोट आ यू वेटिंग फो गाईज गो एंड सब्सक्राइब इत नाउ बात कर लेते हैं आपका सब का पसंदीदा शो ये है चाहते की तो शो में सुनाया जा रहा था एक बड़ा ही इंट्वस्टिंग सा ट्वेस्ट की 20 साल का लीप कहानी में आने वाला है वेल आप ये लीप कब आएगा कैसा होगा ये सब जानने के लिए लोग काफी जारा बेकरार थे बेताब थे तो आज हम आपके लिए इसी से जुरी ये खबर लाएं हैं जिसे सुनकर डेफिनेक्टि आप बहुत जारा खुश भी हो जाएंगे साथी साथ खबरों की माने तो ये भी सुनने में आ रहा था कि लीप के बाद इस शो का हिस्सा नहीं होंगे नयन और समराठ लेकिन यहाँ पर शो के मेकर्स ने जारी किया है नया प्रोमो जिसमें आप देखेंगे कि शो में 20 साल का लीप आएगा और 20 साल के बाद कुछ ऐस होगा जिससे नैनतारा और समराठ की राहें अलग-अलग दिखाई जाएगी अब बात करते हैं इस शो में इन दोनों के आने वाले नए लोग की तो गाइस प्रोमो में अगर बात करें तो प्रिशा याने कि नैनतारा और समराठ दोनों ही हम सब को नजर आ रही हैं इस नए प्रोमो में आप देखेंगे कि नैनतारा रिक्षे में बैटी होगी और यहां पर समराठ वैसे ही अपने रॉक स्टार का स्टार्ड़ फॉलो करते हुए बड़ी ही आलिशान सी गाड़ी में बैठा नजर आएगा और देखते ही देखते ही यहां पर ट्राफिक सिंगनल पर चश्मा वश्मा लगा कर पूरे रॉक स्टार फील के साथ बच्चों को बहुत सारे बलूंस देने वाला है और लेकर के वो सिधा उड़ा देगा जिसे देख कर यहां पर नैन तारा भी बहुत कुश्यों गी अब देखना होगा काफी इंट्रोस्टेंग कि यह जो शो मेकर उसने नया लुक दिखाया है इन दोनों का इसके पीछे का मेन मोटिफ क्या है आकर क्या हुआ होगा भी साल पहले आकर क्या वज़ा रही होगी जो समराट और नैन एक दूसरे के साथ नहीं है वैल इन सारी चीजों पर उससे उठेगा परदा लेकिन फिलहाल तो आपको झाल